नमस्कार दोस्तों, इस साल के जितने भी नोबेल प्राइजेस हैं उसको अनाउंस कर दिया गया है। पहले वाले जितने हैं आपको study iq चैनल पर मिल जाएगा। आज इलेवेंथ ऑफ अक्टूबर को आखिरी Nobel prize that is economic sciences में अनाउंस किया गया है, इसकी हम चर्चा करेंगे। जैसा कि आप देख सकते हो इस बार का जो Nobel prize in economic sciences है ये दिया गया है तीन लोगों को। तीनों यूएसए से बिलोंग करते हैं, David Card, Joshua D Angrist और तीसरे हैं Guido डब्ल्यू Imbens. तो इसके बारे में हम देखेंगे कि एग्जैक्टली इन्होंने क्या कंट्रीब्यूट किया है, किसकी वजह से यहाँ पर तीनों लोगों को ये economics के अंदर nobel prize दिया जा रहा है। काफी कुछ जानने को है, चलिए आगे बढ़ते हैं। लेकिन उसके पहले अगर आप यूपीएससी या फिर किसी भी exam की तैयारी कर रहे हैं तो सिंपली आप हमारे ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं या फिर study I Q dot com visit कर सकते हैं। चलिए देखते हैं एग्जैक्टली यहाँ पर हो क्या रहा है। जैसा मैंने बताया कि तीनों लोगों को दिया गया है। देखिए यहाँ पर जो मेन कॉन्ट्रीब्यूशन है, जैसे कि जो पहला फर्स्ट हाफ प्राइज है, मतलब कि जितना भी मनी होगा इसके अंदर जो दिया जा रहा है नोबेल लॉरिएट्स को, तो जो हाफ प्राइज है वो दिया गया है David Card को, और बाकी का जो आधा प्राइज है वो यहां पर शेयर किया जाएगा जोशिया डी एंग्रेस्ट और इम्बेंस के द्वारा। तो यहां पर जो David Card हैं जिनको हाफ प्राइज मिलेगा, इन्होंने बेसिकली जो लेबर economics होता है उसके अंदर कंट्रीब्यूशन किया है। लेबर economics बेसिकली रिलेट करता है लेबर से रिलेटेड जितनी भी चीजें होती हैं, मतलब कि इंपैक्ट क्या होता है, अगर लेबर एक देश से दूसरे जगह माइग्रेट करेगा तो उसके वेजेस के ऊपर क्या इंपैक्ट करेगा, इस तरह की जो चीजें होती हैं उसके बारे में उन्होंने स्टडी किया। पहले क्या होता था कि कुछ दूसरी चीजें देखी जाती थी। अब देखिए आपको economics में समझना है कि economics में होता क्या है एग्जैक्टली। Economics में हम किस चीज की बात करते हैं, पॉलिसीज की बात करते हैं। अब आप एक चीज बताओ, जो सरकार है, जो, जो पॉलिसी मेकर्स हैं, वो किस तरह से पॉलिसी बनाएंगे जब उनके पास कोई एविडेंस होगा, कोई डेटा होगा कि इस देश के अंदर यहां पर लेबर माइग्रेशन हो रहा है तो हमें इस तरह की पॉलिसी बनानी चाहिए। जैसे कि आपको याद होगा पिछले साल पेंडेमिक के दौरान जब सरकार को लग रहा था कि जितने भी माइग्रेंट वर्कर्स हैं वो अपने गांव वापस लौट रहे हैं, तो सरकार ने क्या स्टेप लिया कि जो मनरेगा वाला वर्क है उसको थोड़ा सा बढ़ा दो, गांव के अंदर उसकी डिमांड बढ़ा दी। तो ये बेसिकली क्या होता है, यहां पर डेटा अवेलेबल होगा तभी तो आप उसके हिसाब से यहां पर पॉलिसीज बना पाओगे। अगर सपोज मान के चलो कि आपके पास जो डेटा है जहां पर पॉलिसीज को बनाना है, अगर आपके पास डेटा ही खराब है, आपको पता ही नहीं कि एग्जैक्टली यहां पर चल क्या रहा है, तो आपकी पॉलिसीज भी गलत हो जाएंगी। तो यहां पर जो David Card हैं उन्होंने जो समझ है पॉलिसीज बनाने के लिए, स्पेशली लेबर economics के अंदर, उसमें उनका कंट्रीब्यूशन था। मैं आपको आगे डिटेल से बताऊंगा, बट मैं आपको जस्ट एक ओवरव्यू दे रहा था। और जो दूसरा यहां पर प्राइज है जोशिया एंग्रेस्ट और इम्बेंस के द्वारा, उन्होंने कंट्रीब्यूट किया है to the causal relationship. Causal relationship का मतलब होता है कॉज एंड इफेक्ट, मतलब कि अगर ऐसा हुआ तो इसका इंपैक्ट क्या आएगा। अगर आपके जीवन में आपने एक साल ज्यादा पढ़ा होता, वन ईयर ज्यादा स्टडी किया होता, तो उसका इंपैक्ट क्या आ सकता है। अब देखो ये बहुत मुश्किल हो जाता है, सो देखने में तो लग रहा है कि इसमें क्या कंट्रीब्यूशन होगा, लेकिन मैं आपको आगे बताऊंगा कि हम यहां पर नेचुरल एक्सपेरिमेंट की बात कर रहे हैं। एक होता है नॉर्मल एक्सपेरिमेंट, दूसरा होता है नेचुरल एक्सपेरिमेंट। जैसे कि आप देख सकते हो जो David Card है मैंने आपको बताया उनको लेबर मार्केट में दिया गया है, और जो बाकी के जो दोनों, अ, नोबेल लॉरिएट हैं एंग्रिस्ट एंड इम्बेंस, उन्होंने नेचुरल एक्सपेरिमेंट को समझाने की कोशिश की। देखो नेचुरल एक्सपेरिमेंट क्या होता है, एक ऐसा एक्सपेरिमेंट जो कि आप जानबूझकर नहीं कर सकते, वो आपके आसपास हो रहा है, आपको उसी को देखकर समझ के चीजें करनी है। जैसे कि मान के चलो एक तो नॉर्मल एक्सपेरिमेंट होता है, जैसे कि लेबोरेटरी के अंदर आ, आप गए, आपने दो केमिकल को मिलाया, आपने दोनों केमिकल को मिलाकर देखा कि उससे क्या चीज बन रहा है, उसका इंपैक्ट क्या आ रहा है। एक तो ये हम कर सकते हैं, एक तो, एक तो ये जानबूझकर जो एक्सपेरिमेंट किया जाता है वो होता है। नेचुरल एक्सपेरिमेंट का मतलब ये हुआ कि सपोज मान के चलो कि आपको देखना है कि अगर, अगर कोई एक ग्रुप ऑफ स्टूडेंट्स हैं, अगर आपने उनको एक साल स्कूल में ज़्यादा पढ़ाया होता, मतलब उनकी स्टडीज एक साल ज़्यादा हुई होती, तो उनका इंपैक्ट क्या आएगा उनके फ्यूचर पर आगे चलकर, ठीक है। तो आ, आप इसका एक्सपेरिमेंट कैसे कर पाओगे? आप ऐसा थोड़ी है कि दूसरे ग्रुप को बोलोगे कि नहीं आप एक साल मत पढ़ो, भले उसका मन है एक साल पढ़ने का, लेकिन आ, आप कहोगे नहीं मत पढ़ो, तो फिर उसका इंपैक्ट क्या आएगा। तो इस तरह के जो एक्सपेरिमेंट्स होते हैं ना, उसको बहुत मुश्किल होता है करना। ये इसको कहा जाता है नेचुरल, मतलब कि आपके आसपास चीजें जब नेचुरली चल रही होती हैं तो आपको उसी को देखकर समझना है और उसी के हिसाब से आपको अपनी पॉलिसीज बनानी है, उसी के हिसाब से आपको डेटा कलेक्ट करना है और फिर आप पॉलिसीज बना सकते हो। और ये जो सारी चीजें हैं यहाँ पर इस बार के नोबेल लॉरिएट्स के द्वारा किया गया और इसकी वजह से क्या हुआ कि इसका इंपैक्ट बाकी फील्ड्स पर भी आपको देखने को मिलेगा। तो सबसे पहले यहाँ पर बोला गया कि उनके द्वारा कुछ बिगर क्वेश्चंस को सॉल्व करने की कोशिश की गई, जैसे कि सपोज जो इमिग्रेशन होता है उसका पेमेंट और एम्प्लॉयमेंट लेवल पर क्या इंपैक्ट आएगा। मतलब कि सपोज भारत से कुछ लोग यूएस जा रहे हैं या फिर, अ, सऊदी अरब जा रहे हैं, यूएई जा रहे हैं, तो वहां पर क्या इंपैक्ट आएगा, वहां पर लोगों के इनकम पर क्या इंपैक्ट आएगा, अ, एम्प्लॉयमेंट के ऊपर क्या इंपैक्ट आएगा। और जैसा मैंने बताया कि यहां पर अगर आप एक साल ज्यादा पढ़ाई कर रहे हो तो आपके फ्यूचर इनकम पर क्या इंपैक्ट आएगा। तो ये जैसी चीजें होती हैं, इसको, इसको आंसर करना बहुत मुश्किल होता है, क्योंकि आपके पास आप किसी चीज को कंपेयर करके ही कह सकते हो ना कि हाँ इ-, इस यहाँ पर एक दूसरा ग्रुप है और यहाँ पर दूसरा ग्रुप है। लेकिन इस केस में क्या है कि आपके पास कंपैरिजन के लिए कोई बहुत कुछ होता नहीं है और इसी की वजह से बोला गया कि इस तरह के क्वेश्चंस को सॉल्व करने में इस बार के जो लॉरिएट्स हैं उन्होंने मदद की है और सोशल साइंस के अंदर एक नया रास्ता दिखाया है। सबसे पहले थोड़ा सा मैं यहाँ पर Debit Card के बारे में और थोड़ा बात करना चाहता हूं। देखिए डेबिट, Debit Card मैंने आपको बताया जिनको हाफ प्राइस मिलेगा, अ, तो उन्होंने लेबर मार्केट के अंदर कंट्रीब्यूशन, अ, दिया है, लेबर इकोनॉमिक्स जैसा मैं आपको बता रहा था। जैसे कि उन्होंने एनालाइज किया है कि मिनिमम वेजेस हो गया, आपने देखा होगा ना भारत में भी मिनिमम वेजेस की बात होती है कि कितना मिनिमम वेज होना चाहिए। कोई राज्य कहता है नहीं, अ, दस हजार होना चाहिए, कोई राज्य कहता है बारह हजार होना चाहिए। इमिग्रेशन का लेबर मार्केट के ऊपर क्या इफेक्ट आएगा, एजुकेशन का लेबर मार्केट के ऊपर इफेक्ट क्या आएगा। तो नाइनटीज, नाइनटीज में, नाइनटीन नाइंटीज़ में उन्होंने यहां पर कुछ जो कन्वेंशनल विजडम हुआ करता था, पहले से जो लोग चलते आ रहे थे उसके विचारधारा के हिसाब से, जैसे कि पहले यहां पर चर्चा क्या होती थी मैं आपको बताता हूं।
कि अगर मिनिमम वेज बढ़ाया गया तो पहला लोग ऐसे सोचते थे नाइनटीन नाइंटीज़ के पहले कि मिनिमम वेज बढ़ेगा तो एम्प्लॉयमेंट घटने लगेगी। क्यों? क्योंकि जो फैक्ट्रीज हैं उनको ज़्यादा पेमेंट करना होगा, लेकिन फैक्ट्रीज कहेंगी हम ज़्यादा पेमेंट क्यों करें, इसलिए ऐसा माना जाता था कि मिनिमम वेज मत बढ़ाओ। ठीक है, अब मिनिमम वेज नहीं बढ़ाओगे तो इसका मतलब क्या हुआ कि जो लेबर है उनका उद्धार कैसे होगा, उनका स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग कैसे बढ़ेगा। तो यहां पर मिनिमम वेज मत बढ़ाओ क्योंकि एम्प्लॉयमेंट कम होने लगेगा, ऐसा सोच विचारधारा हुआ करता था। लेकिन यहां पर Debit Card ने अपने एनालिसिस से यहां पर नेचुरल एक्सपेरिमेंट को देखकर यह बोला कि नहीं, इसका उल्टा होता है। जैसे कि यहां पर यूएस में आपको पता होगा अलग अलग स्टेट्स है, न्यू जर्सी हो गया और उसके जस्ट जो पड़ोसी उसका स्टेट है जिसका नाम है पेंसिल्वेनिया, उन दोनों के बीच में कंपैरिजन किया। कैसे? न्यू जर्सी ने क्या किया था कि यहां पर अपना मिनिमम वेज बढ़ा दिया था, तो पहले के हिसाब से क्या होना चाहिए कि वहां पर एम्प्लॉयमेंट घटना चाहिए। तो जो Debit Card है उन्होंने क्या किया कि ये जो बॉर्डर एरियाज हैं न्यू जर्सी का और पेंसिल्वेनिया का, यहां पर आप देखो जो बॉर्डर एरियाज हैं तो बॉर्डर एरियाज पर लगभग चीजें लगभग सेम होती हैं, नियम कानून वगैरह। तो यहां पर देखा गया कि न्यू जर्सी में जो मिनिमम वेज बढ़ाया गया था उसकी वजह से यहां पर एम्प्लॉयमेंट भी इंक्रीज हुआ, क्योंकि एनकरेजमेंट मिलता है। आप सोचो आपको, आपको ज्यादा वेज मिलेगा, आप एनकरेजमेंट फील करोगे, आप ज्यादा प्रोडक्टिव बनोगे, ज्यादा काम करोगे। इसका इंपैक्ट क्या होगा कि आपके पास पैसा आया, आपने खर्च किया तो और इंडस्ट्रीज आने लगती हैं, तो एम्प्लॉयमेंट एक तरह से बढ़ता है। इस तरह की चीजें Debit Card के द्वारा दिखाई गई। तो I hope कि आप समझ पा रहे होंगे कि Debit Card का यहां पर क्या कॉन्ट्रीब्यूशन था। इसके अलावा जैसे उन्होंने कहा कि पहले ऐसा लोग सोचते थे कि अगर कंट्री ए में मान लो बहुत सारे इमिग्रेंट आ रहे हैं, तो पहले लोग सोचते थे कि यहाँ पर इमिग्रेंट को मत आने दो, तो उससे होगा क्या कि जो लोकल पीपल है उनको जॉब नहीं मिल पाएगी। आज भी ये मुद्दा आजकल देखते हो आप। लेकिन उन्होंने अपने, अपने एक्सपेरिमेंट में ये दिखाया कि नहीं, ऐसा जरूरी नहीं है, जो लोकल लोग हैं उनको और फायदा होता है क्योंकि आपके पास टैलेंट आ रहे हैं और कई सारे देशों से, तो इमिग्रेशन से अल्टीमेटली आपको फायदा होता है। इसके अलावा यहाँ पर उनके द्वारा बताया गया स्कूल्स वगैरह के अंदर जो, जो, जो आपका रिसोर्सेज हैं उसको बढ़ाना चाहिए। तो जितना ज़्यादा रिसोर्स मिलेगा स्कूल्स के अंदर बच्चों को, तो आगे चलकर उनके सक्सेस का रेट जो है लेबर मार्केट के अंदर वो ज़्यादा होने के चांसेस हैं, सक्सेस रेट उनका ज़्यादा होता है। तो ये कंट्रीब्यूशन है। इसके अलावा यहाँ पर जो दूसरे, आ, दो लोग हैं जिनको हाफ प्राइज मिलने वाला है, एंग्रिस्ट एंड इम्बेंस, उनका कॉन्ट्रीब्यूशन अगर आप देखोगे तो उन्होंने Debit Card का जो वर्क है उसी को एक तरह से और ज्यादा आगे बढ़ाया, क्योंकि अभी भी नाइनटीन नाइंटीज़ के बाद भी ऐसे बहुत सारे प्रश्न थे जिसको सॉल्व करना आसान नहीं था। जैसे कि फॉर एग्जांपल मैंने आपको स्टार्टिंग में जो एजुकेशन वाला बताया ना कि यहाँ पर अगर एक किसी बच्चे का एक साल का एजुकेशन बढ़ा दिया जाता है, ठीक है, तो उससे आगे चलकर सक्सेस के कितने चांसेस हैं। लेकिन जैसा कि मैं बता रहा था कि ये एक्सपेरिमेंट आप नहीं कर सकते हो, इट इज नॉट पॉसिबल, क्योंकि आप किसी को, आ-, अगर आप मान लो आपने दस, अ, बीस बच्चों का ग्रुप चुना, तो बीस बच्चे जो पढ़ रहे हैं एक स्कूल के अंदर, आ, आप, आप सभी को कह रहे हो कि यहाँ पर, अ, जो है एक साल ज़्यादा पढ़ लो, तो इ-, इस बीस बच्चे में हो सकता है कि दस बच्चे ऐसे होंगे जो कि ऑलरेडी पढ़ना चाहते होंगे, तो उनके ऊपर जो इंपैक्ट है वो आपको एक्चुअल में देखने को नहीं मिलेगा, मतलब इससे आप समझ नहीं पाओगे कि हो क्या रहा है। तो यहाँ पर इसको सुलझाने के लिए इस तरह की जो मेथोडोलॉजिकल प्रॉब्लम है उसको सॉल्व किया गया है Joshua Angrist and Guido Imbens के द्वारा, और इसकी वजह से यहाँ पर जो सोसाइटी है उसको लार्ज बेनिफिट मिला है, क्योंकि उनके एक्सपेरिमेंट से क्या है कि जो पॉलिसीज बनाने में मदद मिलती है वो हमें देखने को मिला। तो एक जो मूलभूत चीजें हैं इस बार के Nobel Prize in economics में, वो आई होप कि आप थोड़ा समझ पाए होंगे। और जहां तक Nobel Prize की बात है economics में, याद रखिएगा कि बाकी जितने प्राइजेस होते हैं, चाहे फिजिक्स हो, chemistry है, medicine हो गया या फिर पीस प्राइज हो गया, ये सभी स्टार्टिंग से चलते आ रहे हैं आपके, ठीक है। लेकिन इकोनॉमिक साइंसेज में जो Nobel Prize है वो 1969 में पहली बार दिया गया था। बेसिकली क्या हुआ था, इसका जो ऑफिशियल नेम अगर आप देखोगे तो ये है Sveriges Riksbank prize in economic sciences. बे हुआ क्या था कि 1968 में ये जो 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 आपका बैंक है, सेंट्रल बैंक है स्वीडन का, उसका 300 एनिवर्सरी था, तो उन्होंने यहाँ पर अल्फ्रेड नोबेल के याद में ये वाला जो प्राइज है उसको रखा था, और तब से 1969 से इकोनॉमिक प्राइज मिलने लगा है। और लास्ट के फाइव इयर्स का आप देखना चाहो तो आप देख सकते हैं 2020 में जो ऑक्शन थियरी थी उसको दिया गया था। 2019 में आपको पता है अभिजीत बनर्जी और इस्थो, इस्थर डुफ्लो, उनको ये प्राइज दिया गया था। और टोटल अभी आप देख सकते हो इकोनॉमिक साइंसेज में 52 प्राइजेस दिए जा चुके हैं 86 लॉरिएट्स को, ठीक है। और बाकी भी के भी आप चाहो तो यहाँ पर चेक कर सकते हैं। तो ये पूरा वीडियो था दोस्तों रिगार्डिंग economics के Nobel Prize के बारे में। जाने से पहले एक इंटरेस्टिंग क्वेश्चन, क्या बता सकते हो कि इन जो ऑप्शंस मैंने दिए हैं इनमें से किसको दोनों मिल चुका है, Nobel Prize और भारत रत्न दोनों मिल चुका है? इसका राइट आंसर आपको पता ही है, मेरे इंस्टाग्राम पर तो मिलेगा ही, वहां पर अगर आप नहीं हो कोई बात नहीं, टेलीग्राम से भी ले सकते हैं इसका सही उत्तर। मैं कई सारे एमसीक्यूज यहाँ पर डालता रहता हूँ स्टोरीज के फॉर्म में, आप जाकर प्ले कर सकते हो। बाकी अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो टेलीग्राम पर आइए, अलग अलग सोशल मीडिया पर भी आप जुड़ सकते हैं। साथ ही साथ यूपीएससी या फिर कोई भी exam की तैयारी कर रहे हैं तो सिंपली आप हमारे ऐप को डाउनलोड कर लीजिए। आई होप कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलता हूं आपसे next time, till then thank you very much, see you soon.